ये बिक गई है, ये सारे मिलके हमको पागल बना रहे।
Global N C A P.
Slavia Virtus Alto K ten के crash test के बाद ये सवाल आता है कि global ncap कितना रिलायबल है। पहले ये जानिए, global ncap हमेशा बेस मॉडल टेस्ट करता है जिसके लिए गाड़ियां शोरूम से ली जाती है। टेस्ट के लिए गाड़ियां देना वॉलंटरी है और कार मेकर्स को पूरी आजादी होती है कि वो कौन सा मॉडल भेजें या गाड़ी भेजें या नहीं। जैसे वी डब्ल्यू पोलो जिसको मिले जीरो स्टार्स बिना एयरबैग के और फोर स्टार्स एयरबैग्स के साथ। ऐसे ही मारुति जिसने global ncap को गाड़ी नहीं भेजी, फिर भी हमने Alto K ten WagonR का crash test देखा। ये भी जानना जरूरी है कि global ncap अपने crash test एक कंपनी ऑफिशियल के सामने करता है जिसके रिजल्ट्स भी शेयर किए जाते हैं। पर crash test का बिल किस पे फटता है? अब गाड़ी crash test करना काफी महंगा शौक है जिसके बाद गाड़ी डिस्ट्रॉय हो जाती है। global NCAP car makers पे ही बिल बनाता है जिसमें होता है testing, hardware, software, shipping etcetera. पर अगर टेस्ट होने वाली गाड़ी global ncap ने खुद ली है तो खर्चा global ncap probably खुद ही उठाता है। और कंटेंट अच्छा लगा तो subscribe to cars twenty four.